हलो एब्रिवान वेलकम टो सिबिल सर्विस करनर आजी रहे लेक्चर आमें डिस्कॉस करिवा गुड गुड गोवर्नांस न्यू पब्लिक मैनेजमेंट तो आगरू पड़ते लेको गुड गोवर्नांस कॉम्प्लिट करते ले ता आगरू न्यू पब्लिक आड्मिस्रेशन बट आजी देखाँ न्यू पब्लिक मैनेजमेंट पड़िवा तो न्यू पब्लिक आड्मिस्रेशन आओ न्यू पब्लिक मैनेजमेंट वितरे कभी कॉन्फूजन हा बनी न्यू पब्लिक आड्मिस्रेशन आला बिसिकली आड्मिस्रेटिव आस्पेक्ट पूरा कॉम्प् पॉब्लिक अर्टनिस्टेशन रोटे आमरो अपन ग्रूप अची तो मैं यहाकू लिंक रे जोइन करी पारीवो टी डॉट एम इस्लास पॉब आड ऑसी एस पी यूबी एडी ऑसी एस तो यहाकू नहीं की तमें जोइन करी पारीवो और डिफरेट बहुत सरा बढ़े कि माहा आमरो बीडियो लिंक सबढ़े तमें कवेरेज पारीवो ओके तो एबंन myarry डिस्कुशन स्कहफ करीवा अथे नियू पाबूज मैनेजमेट देटा जिन दियंसवा आ happiest हमयो पाबली समें क्योंजमें कंव मैं opponents यौ olmasảiू ब्रिया अंतान्वतियुं का किएस पे स्पह रिज्पेटिब् आत्वाइन बदधन कुड़कोataral करें से सभी जिनसों को आम्यार डिसकर्श करीं तो एवे आम्यार डिसकर्श करीं आप्रृम्यारे यू पाब्लिक मेर्मेंट हें quin,देखिवा ना वुषिकली अगरु ओड़ीचो को सिच्च्योसि न्यू ऊदख नौरे जो अमेरिका बेसिकली गोड़ फैनांचियाल क्राइसीस पेस करते ला नाइटिन सिस्टी वड़कूं तो सतवड़कू कॉन हैला ना बहुत आमरो जो पॉब्लिक सेक्टर एंटर्पाइजस माने समाने तांकरों कॉन कले ना बहुत सरा लोसेस इंकर कले जहेतु बहुत सरा ल ओस कले और फिजिकल डेफिसिट एड़ फिसकल, F-I-S-C-A-L, ओके, फिसकल डेफिसिट बोड़ होला तो एई सब्वू जोगू आमरो कन हेला ज। जहेतु P-A-S-U मने profit-making कमे दले डिभाईडएंट कमी जीवा। गमेंटर रेभिन्यू जेनरेशन हाही पारी वोनी प्रिश्ली कण भो ना हाई लेबूल अब फिजिकल डेफिसिट प्रवया शीवो तो एई सव जोगु आमरो अभराली कण हला ना इंफलेशन अउउन एम्प्लोइमेंट क्रियाशन हला ओके तो एई जिन्सट तो आउम बुजी पारलो बाई 1960 ए सिचुचण थेला तो सिचुचन कन्टिनू तिल 1970 अलशो 1970 जाए वी ऐससीच्चण जारी ही की रहिला तो अमेरिका है याकु केमती रेसपॉण कला ना बेसिक नीड अप्रोच अपलाई कला बेसिक नीड आप्रोच रे कुणला ना गुर्मेंट पोर पीपुल मानां करो साटिस्पेक्शन को फुल्फिल करिया पे इंट राही कोला जमी इनदी पबटी रेडोक्शन करिया पे इंट राही कोला अनेंप्लोइमेंट एलाउंसेस दला हेल्थ एजुकेशन आउड ड्रिंकिंग वाटरे एक्सपेंडिचर बड़े हिला ओके तो एही सबु जिनसरे बेसिकली फोकस कला गुर्मेंट येसरों गुर्मेंट तो 1950 रे तहले कौन हितला आमें देखा ठीके जोस्ट पच्छकु जाओँचे तो 1950 रे USA was more socialist than Russia which acted as welfare state तो 1950 रे कौन हिला USA आमें जाणीचे आमरो सोस्यालिस्टिक रोसिया रोसिया रे आमरो कौन? आमरो स्टेट कौन्ट्रोल कौन्ट्रोला सबु मार्केट एकनोमी नहीं से तरे स्टेट सोस्यालिस्ट कौन्ट्री माने कौन? स्टेट सबु जिनसो कौन्ट्रोल कौरिए तो सेम्ती इवेसे भी सही 1950 रोसिया आजे welfare state कौन्ट्रोला यहितला By 1970 government was spending a lot of money in public sector enterprises तो 1970 पाखा भगी USA रो government कौन कौन कौन्ट्थ ले ना public sector enterprises मानों करे बहुत सारा welfare scheme implement करिया पाईं बहुत सारा money spend कौर्थ ले सित्वड़को अमेरिका रो प्रेशिडेंट तेक किये थे ले रोनाल्ड रेगन सम्ती यूके यूके रो ट्रेड इन यूनियोन रो लेबर पाटी थे ले मार्गेट थालचेर ओके थालचेर तो PMF UK तो दी जोन जाको गर्मेंट कौन कले ना समाने कौन भाभुते ले ना public sector enterprises are filled due to politicization of bureaucracy आमाने कौन आमे ब्यूरोक्राट्ची कुछ politicization करीवा जोगू आमारो लोसे सहला public sector enterprises मने लोस कले तो यह तरे आमें देखो नेक्स्ट आमें आउट यह पचकु जुवा 1930 रे कौन हला ना आमें बेसिकली यह तरे economical concept कु बुझेयर बें ट्राइग करीवा कौन पहिए आमें फास्ट देखो आमें फास्ट कौन देखते ले public sector enterprises मने जेता वड़े लोस कले सतबले आमारो कौन हितला ना जेह तु डिभाइडेंट कमिंग अला government revenue कमिंग अला सतबलकु कौन हला ना 1930 1930 कु मने पकाओ 1930 रे अमेरिका केमती स्टेट थीला ना market कु फ़लो कौर थीला leas fair state माने market मेकानीजीम अनुसरे चालू थीला तो market मेकानीजीम अनुसरे जू चालू थीला market मेकानीजीम रे कौन हुए ना आमारो जेतिकी डिमांड सेतिकी सप्लाई हो तरु जो बोड़े बालांस क्रियेट करीकी से market टा अपरेट हो थीला तो अमें सेजी मार्केट रो कॉन्सेप्ट कौन थीला ना सेड़ा केवे केवे प्रोब्लेम कोरीवो नी जू अमारो leas fair state मार्केट एकोनुमी बाद क्यापिटलिस्ट एकोनुमी बेसरे चाली थीला इवेसे सेजी तरे प्रोब्लेम हेबो नीवोली कोहिले कौन पाहिए ना सेड़ा डिमांड अवो सप्लाई मोध्यरे अटोमेटिकली बालांस क्रियेट कोरीवो और जेतीकी डिमांड वो सेतीकी सप्लाई कोरीवो मार्केट ही अमरो प्राइस को फिक्स कोरीवो बट जेता बढ़ ग्रेट डिप्रेशन असला 1927 ग्रेट माने मार्केट एकोनोमी बट युएसे थापर कॉन हला वेलफेर स्टेट को कौनबर्ट है गला तो सेथी पाहिए देखो बेसिक नीट पिपूल मानुकू किया दला स्टेट दला वा गम्मेट दला मार्केट दला नी ओकई शो स्या आउ कॉन कोई ले और कि युए प्यवेसे टू इंप्रोब तयर प्वाफोर्वामानस बई गिविग स्ट्रिक्ट वानिंग आइदर फॉर्फॉर्वर्व फोर्फॉर्व और पेरिज चुर अमरो जो अमेरिकाड फॉर्वर्व कॉन थे मिर सेखे कोईले पियेस्टावानुकोएथ परफर्म और पेरिज यह दीयोट। तो basically PSU मानुको आडप्ट कले, तो PSU मानुको आडप्ट कले कौन अबो ना basically PSU माने कौन करी परिवे, अति वैसरे revenue जनरेट करी परिवे, तो physical deficit आमरो केमती कमी वो, फिजिकल डेफिसिट को आमें केमी दी कमी परिवा, दीटा हुए रे कमी परिवा, आज दोर आमें expenditure को कमी वा, किमबा आमरो revenue को बढ़े दवा, ताले physical deficit को आमें एथरे कौन कले, एथरे कौन करा गला, ना expenditure of PSU को कमी दिया गला, PSU रो expenditure को कमी दिया गला, आमें देखेले 1930 रे कौन सीचोशन थेला, 1960 रे कौन थेला, 1950 रे कौन थेला, तो बाइ लेट 1970 लास्ट बढ़ को, 1917 लास्ट बढ़ को कौनला, ना अमेरिकान एकनोमी एगेन कौलाप्स रेगला, because of failure of state, with the collapse of public sector enterprises, आमरो 1930 रे कौन थेला, market failure रे इतला, great depression आस्तेला, 1960 रे कौन हैला, PSU मान करो, PSC मान करो failure आसेला, केमती ना आमरो, basically, PSC मान करो inefficiency बा पोलिटिक साइजेशन और भीरोक्रासी जोगुँए अमरो, state मने failure रे इतले, सो, एबे आमें देखिवा, जिता बड़े collapse है गला, public sector enterprises माने, आमारो, overall economic system भी collapse है गला, late 1970 रे, सो, अमेरिका कु आउ किछी option न थेला, पूनी आउतर से market concept कु पूनी आउतर गला, 1930 रे जो, जो जिन्सो करूत ला, 1930 पूरबरु, से इक concept कु पूनी आउतर गला, तो नो, एड़ी कॉन कोई बामें, ना, it had again opted for rightist philosophy, आजे part of rightist philosophy, rightist philosophy कॉन कोईची, ना, rightist philosophy कॉन कोईची, ना, public sector enterprises माने कु आबोलिस कर दिया जाओ, और restriction अच्छी जो, private sector माने कु नहीं की, आकु remove करा जाओ, तापरे, it had provided opportunity to private sector to participate in service delivery mechanism, तो right philosophy कॉन कोईची, ना, P.A.C. माने कु आबोलिस करा जाओ, प्राइबेट सेक्टर माने करो जो restriction होची, ताकु रिमोब करा जाओ, प्लास, प्राइबेट सेक्टर माने कु सर्विस delivery mechanism रे participation करिया पेई, दिया जाओ, बुजी पाललो, तो N.P.A. ताले कौन पें इंट्रोडूस है इतला, ना, P.A.C., इडा मौने रखिव, N.P.A.M. पें इंट्रोडूस करतेला, USA, ना, Public Sector Enterprises मानों करो, functioning कु improve करिया पें, इंट्रोडूस है तला, तो improve कोले कौन होब, Public Sector Enterprises मानों करो, function कु improve कोले कौन होब, they could compete with private sector, they could compete with private sector on the level playing field in the age of liberalization and privatization, तो एत्ती की जाएं बुजी पाललो, तो आमारो एट आला कौन, background, post-weberian development, या पाइं को हुँचे, ना, वेबर्ण को परे, जहां सबु डेबलोप्मेंट हीजी, ताको आमें, post-weberian development को हुँचे, तो एटा हला, background of new public management perspective, तो एबे आमें देखिवा, next, meaning of NPA, ताले आमें ताको कौन पाइं, new public administration बली को हुँचे, तो new कौन पाइं को हुचे, ना, आमें is called new, ताले public कौन पाइं को हुआ अगला, public इती पाइं को हुआ अगला, ना, सेत्वलकु, छे जो public sector enterprises मानों को ना अंत्रोरू, public को हुआ अगला, जहेतु, गम्मेंट रोव सेटा तीला, तो एटा हला, सेती पाइं ना, public, ताले management को पाइं को हुआ अगला, ना, because it emphasized on managerial aspect, manager आस्पेक्ट को जेतु इंफासाइज करूतला ताकु आमें कुण कुछे एनपीम मैनेजमेंट को हागला त्यानु तीन्दा मिसले कुणेला न्यू पॉब्लिक मैनेजमेंट तो बिसिकली एनपीम एनपीम एंफासाइज कहाओ प्रे करा गला ना इंफासाइज अन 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 इंफासाइज इट्सेल्फ आजे सर्विस प्रवाइडर एन्पीम रे कॉन भावुची गवर्मेंट नीजोकु ना सर्विस प्रवाइडर बोली भावुची आउ सिटीजन मानुकु कॉन कोईची देयार्द कॉस्टोमर और कॉंजुमर ओके सेत्वड आगुरु कॉन थिला मोनार्कियाल सि देबलोपमेंट हाला सितवड़कु कॉन कोरा आगला ना पॉब्लिक वा सिटीजन मानुकु कॉस्टोमर वा कॉंजुमर बोली कॉआ गला ओके तो एन्पीम तुम बुजिलो न्यू पॉब्लिक म्यानेजमेंट तारो मिनिंग बुजिलो ताकु कॉन पयामें कोई चे इतरे गल्मेंट बेसिकली सर्विस प्रभाइडर हिसा बरे कामा करूची आउँ कॉन करूची सिटीजन मानुकु कॉस्टोमर और कॉंजुमर हिसा बरे ट्रीट करूची ताले आमें कॉन देखिले न्यू आमरो वेबेरियन डेवलोपमेंट जो लास्ट देखिले सेकेंड देखिले कॉल मीनिंग आप एन्पीम ताले एन्पीम जो इंट्रोडूस है थिला तारो अब्जेक्टिव को आमें डिस्कॉस करीवा ओके तो लेट्स सी दा अब्जेक्टिव तो फास्ट अब्जेक्टिव बहुत इंपोर्टांट मौन रखो तो जिता वड़े फास्ट अब्जेक्टिव तामा पड़ू चो एन्पीम विशारे बहुत इंपोर्टांट तो कॉन पहीं बहुत इंपोर्टांट देखो एडिम मों जो बुजो उची सही जो पाट्टा जु रस्पोन्सेबिलीटी पाट्टा किमती चेंजे सला शेड़ा बहुत इंपोटन तो यतरे देखाऊ NPM रहा फास्ट अब्जेक्टिव थिला ब्युरोक्रासी उपरे जु मोराल रस्पोन्सेबिलीटी योची ताको लिगाल रस्पोन्सेबिलीटी को ट्रांस्फर्म करि तारो अब्जेक्टिब थिला, moral responsibility कॉन, moral responsibility रे अमरो सेम्ति कीछी, तारो कीछी सपोज आमे moral responsibility नो नही की, इम moral है कोले पा, आमे moral responsibility, morality responsible को आमे कातिर कर ले नी, आम मनोईचे कामा कोले, obviously कौन हो, in efficiency create हो, आमरो जुँ failure हो state, but legal accountability जुदी आमे कले, तारो ताकू आमे कोरी परिव legally accountable क्ये ही परिवे, bureaucrats माने legally accountable ही परिवे, किमबा, आमे जुँ new public management जुँ आमे कोई चे, सेत्रे जु पॉब्लिक हेक्टर enterprises माने, समाने legally accountable होगे, जोदी समाने ठीक से implement नो करी परिवे, तो सेत्री पाइं, it emphasize on role back of the state, state ये दरू कौन हला, welfare activities रू withdrawal करी दला, ताले withdrawal जोदी से कर दला, ताले कौन प्रभाइड कला, जा private sector मानों कु opportunity प्रभाइड कला, to do the same, आगुरू जो पॉब्लिक हेक्टर enterprises माने, welfare state इसाबरे कामों करूथ ले, वा welfare activities सबु करूथ ले, से ही सबु activities कु कहा कु करिया पें को आगला, private sector मानों कु करिया पें opportunity दिया गला, फास्ट ज प्रभाइड कले, moral responsibility रू, legal accountability को केमती कौन बढ़ेला, ता प्रे second जिन्स, NPM, basically focused, NPM is based on politics, administration, dichotomy, तो politics, administration आमें जानूँ चे, जे administration, politics रू, different, जो dichotomy यो को हुची, तो NPM भी याकु support करूची, कौन पाई याकु support करूची, ना, आमरो, administration रो कामों कौन, जहा सबु political executive माने, formulate करीवे, administrator माने क्वां करीवे, execute करीवे, बाई, implement करीवे, जहे तू, NPM, focus करूची, implementational aspect of bureaucracy, ताकु आमें, क्वां को हुचे, NPM is based on politics, administration, dichotomy, then, third, third objective, while focusing on implementation, जहते वले समाने, implementation को focus करूची, bureaucracy should give importance to economy and efficiency, जहते वले, public, आमरो, implementation करूची, welfare activities को implement हुची, जहते वले को, bureaucrats माने, बाई, bureaucracy should give importance to economy and efficiency, third objective, एबे आसो, fourth objective, फोर्थ, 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 अब्जेक्टिव, रे कालोची, आमरो, administration को, efficient करिया पाई, performance evaluation करिवा, निहाती दरकार, आमें देखा, fast lecture पड़े थे ले, activities, perform by organization, जित वलको आमें कौन देख थे ले, performance evaluation कोड़े अक्टिविटी थे ला, और अर्गानेशन रो, तो performance evaluation कौन पहें करूँ थे, future, जो policy making पाई, जोड़ा benefit हो, आमें जोदी performance evaluation करी वानी, future जो आमें planning करी वा, ताको ठीक से plan करी पारिवा नहीं, योदी performance evaluation करी वा, ताले कौन करी पारिवा, जिये implement कला, से कौधरे lapse कला, बा कौधरे डिला कला, कौधरे tight कला, ताको नहीं आमें, पुणी अथरे redesign करी पारिवा आमारो policy, फॉर्थ, फिप्त कण, NPM, आउकण advocate कला, scientific management principle को advocate कला, तो scientific management principle को use करी आपिशे कहला, कौण पाहिए, scientific management principle कौण कहुछी, performance, आमारो efficiency increase हो, तो यथरे आमारो scientific management principle जोदी public sector enterprises मानो करे, इंप्लिमेंट हैबो, ताले कौण अबो, ना ताको रो performance बड़िवो, efficiency बड़िवो, तो सेई जो पाटको आमें कौण कहुछे, new or teller रिजीम कहुछे, कौण पाहिए, जो teller कौन थिले, scientific management principle रो founder थिले, तो जहेतु scientific management principle उड़ा सभू, कौँट ही आमें अपलाई कोरुछे public sector enterprises रे अपलाई कोरुछे, जहेतु इटी जह management technique, एड़ा कौन, NPM, तेनु याको आमें कौन कोई पारिवा, new or teller रिजीम, new or teller रिजीम, तो तमको question आशी पारे बेड़े बेड़े, जह new public management, इस also known as new or teller रिजीम, comment, MD option आशीवो, तो याको तमें describe करिवो, तो यह तरी management principle को नहीं की जोदी गोटे, public sector enterprises रन करिवो, और बेड़े रन करिवो, ना public sector enterprises मानों को, जहेतु आमें private sector को एलाव कोले, welfare activities मानों को पाई, बा service activities मानों को पाई, जोदी public sector enterprises, private sector entity मानों को सोई तो compete करिवार थिवो, they should provide quality services at affordable prices, so that they can attract more customer, ओके, cost cutting is extremely significant, by adopting scientific principle and by ensuring optimum utilization of resources, cost of production can reduce drastically, तो याको नहीं की तो मैं गोड़ा example देपरिवो, State Bank of India, State Bank of India, यह अमरो जो leading private sector bank, HDFC, ICICI, यह मानों को से तो से compete company गोरी परुछी, ना, State Bank of India भी सही जो scientific management principle, apply करूछी, एथरे performance improve करूछी, ओके, तो यह जिन्सों को तम्हें relate करी पारिवो, ताब रहाओ कॉन objective, 6th number objective, ना, effective responsive mechanism को provide करीवा, तो effective responsive mechanism to address the grievances of the customer, State Bank जो तरो जो customer grievances पर्टाल, सेम्ति, तम्हें तको एग्जाम्पूल इसाबर नहीं पारिवो, public sector enterprises माने समाने कौँ करीवे, ना, customer मानकरो grievances को, redress करिया पाई, बाँ, address करिया पाई, समाने कौँ करीवे, गोटे, effective responsive mechanism क्रियेट करीवे, चिम्ति, help line, किमा चाट बोर्ट, एग सबुजी नहीं समाने देई पारिवे, ताप्रे, information technology को भी इतरे यूज करिया पहीं कोई गला, कौण पहीं, ना, information technology, lead to improve the efficiency of administration, ताप्रे, human resource development, also given due to emphasis in the form of scientific requirement, scientific training, and objective performance evaluation, जोदि, human resource development को, जोदि, हमें fully utilize करिवा, ताले, आमरो, obviously, कौण करिवो, कौण बढ़ीवो, efficiency बढ़ीवो, तो, basically, human resource development in the sense of scientific recruitment, scientific training, and recruitment, requirement, no, recruitment, scientific training, and objective performance evaluation, ताप्रे, ताप्रे देखो, next objective कर, quality regulation, आमको qualitative, quality regulate करिया पहीं पढ़िवो, quality regulation माने कर, सपोज, आमें, ब्यांकिंग सेक्टरे कर रे कर वोची, regulating authority किये, ब्यांकिंग सेक्टरे, regulating authority किये, reserve bank of India, तो, reserve bank of India, जो, regulating mechanism से apply कर ची, ताको, quality तारो से, regulation mechanism रे qualitative, थिवा दर करवा, quality ही थिवा दर करवा, भलो ही थिवा दर कर, सो एथरे देखा जे तू improving the quality of regulation हाज private sector most regulated to prevent the emergence of monopoly जदी आमें ठीक से regulate ना करिवा private sector मननों कु ताले कॉणब ना monopoly create करिवे private sector मनने तानू एई पाट को आमें कॉणब होँचे near right philosophy कोईचे तापरे देखा Disaggregation of public bureaucracy into small agency responsible for providing specific services to citizens on cost benefit basis तो ATM है कॉणब एग्जाम्पूल देए परिवा सपोज आमरो treasury organization treasury organization कॉणब कोर चूँदी pensioner मनों कु पेमेट दिया जोँची तो मैं जानी थिवो आगरू कॉणब होँथ ला एपे तो चेंज़े सी यहीची बट आगरू कॉणब होथ ला जेते सुभू state government pensioner मने तरेजरूर pension पाऊँब होथ ले कोड़ पाऊँथ ले ब्याक मनों कु जेकी pension पाऊँथ ले तो ब्याक मने कर कामों कौण ब्याक मने state रो agency इसाबर कामों कॉणब दे ये तो state रो agency साबर कामों कॉणब कर दे समाने pension और मनों कु पेंशन दोध ले तो साइज इन्सों को तमे इतरे रिलेट करी पारी हो ताप रे provide more choice to citizen in service delivery mechanism service delivery mechanism रे तमे जो देखी हो तमे चाहिए ले government sector रे यूज करी पारी हो तो से जो more choice जो citizen मानुकु service delivery mechanism रे दबा से डावड़े तारो कॉन थिला monopoly जो थिला गुरूप PSE मानुकर से monopoly कु ending करिवा तारो objective थिला तो बहुत सरा objective थिला NPM रे ओके तो ए जो objective वह अनुकु तमे कॉन करीव ना 1 2 3 करीकी लेखिवा जेत्रा objective थाकु मने रोखिवा तो objective आमें देखे ले कॉन कॉन सब डिसकास कले फास्ट आमें डिसकास कले ब्याग्राउंड जोटे की post-to-bevarian development तावरे NPM कु डिसकास कले NPM कु देखे ले objective आप NPM देखे ले जेमति आमें देखे ले moral responsibility लेखाउंटीबिलिटी कु केमति क्रिये टेला politics administration डाइकोटमी कु केमति support कला NPM तावरे economy आउ efficiency कु फकॉस कला performance evaluation कु फकॉस कला scientific management principle कु advocate कला जोटे की आमें new television को हुझे information technology कु यूज कला customer मन करो grievances कु address करिया पहिंत try कला new right philosophy quality regulation application करिया पहिं try कला improve कला तापरे public bureaucracy disaggregation करी की small agency मनों कु छोटो छोटो services provide करिया पहिं allow कला तापरे citizen मनों कु more choices provide कला ओके objective of new public management तो एवे आमें देखिवा analysis आमें आउटीके analysis करिवा जे कौन-कौन सोभू हेला analysis ठीके कले better understanding करिवा better way रे बुझी पार इवा NPM को ताले एटी देखो analysis आमें कौन देखिवा new public management जो अच्छी to people चोद रे grievances रेड्रेसाल मेकानीजिम न थिला सेथी पाई बुरोक्रासी failure हे गला quality services to citizens quality service service प्रवाइड करी पारिला service delivery मेका रिजिम भलो करीवा ताकू automatically customer भने जिवे तो main objective कौन थिला इतरे ना on productive expenditure of the government by making PSEs efficient तो PSE मानू कू efficient करीवार objective इतरे थिला PSE मानू कू efficient केमती करीवा ना on productive expenditure कू reduce करीवा जिये तू समाने private sector से तो competition करीवे obviously समाने चाहिए आमारो expenditure कमू आओ आमारो profit बढ़ू ता पर देखो techniques of scientific management are used to improve efficiency of the public sector enterprises तो यार focus कौन थिला ना to realizing the outcome and retaining customer focus on following oevarian norm oevarian norm को follow करीकी आमको कौन करीवा पर आउटकम उपर focus करीवा आउटकम आउटकम माने देखे थिला new public management आउटकम customer retaining focus एई सबु जिनसो उपर focus करीवा पर आउटकम new public management coaching तो आपरे last point देखार in developed economy people are willing to pay for services as standard of life is high developed economy मिरे देख्यो बहुत सरा quality बहुत सबु जिनसो affordable सबु जिनसो पाइए सबु जिनसो पाइए सबु खर्चो करीवा which can be achieved by adopting new public management technique तो new public management technique developed country मानको पाइए तो एब्बे आमें देखिवा effect NPM जोगु आमरो कोण हेला NPM basically help कोला UK आउ USA को basically reducing their physical deficit physical deficit reduce कोर्यारे help कोला आउ बुरोक्राशी मानको तांकर बुरोक्राट शिस्ट बुरोक्राशी को professional आउ efficient कर दला तो after 1991 crisis India also forced to push radically alter its economic policy it had introduced liberalization, privatization and globalization तो मने रखिवा 1991 डे new economic policy जोग आशिला तो basically कौन पहें आश्तेला ना economic crisis आश्तेला new economic crisis को overcome करिया पहें कौन आशिला ना new economic policy in the form of liberalization privatization and globalization तो एज जो शिलाबसर तमें देखितला एज शिलाबसर कौन देखितला एट देखा challenges of liberalization privatization globalization तो एटी आमरो तिंट्या जो प्रोसेस आला liberalization मने कौन आमरो rule आउ regulation को आमें कौन कोले liberalize कोले वाट ठीके जो restriction थिला ताकु कमाई देले globalization कौन globalization आमें गोटे country रो future कू आवो गोटे country सेतो कौन कोले integrate कोले तापरे privatization प्राइबेटेशन मने कौन आमें जे तोड़े ownership PSE मने करो public factor मने करो ownership जोदे आमें विक्री करते वा ताले ताकु आमें कौन कोई वा privatization करिवा private sector को आमें जोदी sell करते वा ताले privatization कोई वा तो डिटेल जोदी आमें देखिवा liberalization जोगू आमरो कौन कोला liberalization stage रे government monopoly of the PSE को end कर दला तापरे license कटा और permit राज को dismantle कर दला domestic market आमरो domestic market को private sector upon कर दला तिन्टा जिन्सा बहुत easy state public sector monopoly को end कर दिया गला license कटा राज को dismantle कर आगला domestic market को private sector allow कर दिया गला globalization जोगू कौन आला जित्तिकी restriction थिला foreign trade investment तो एई सबु restriction जो थिला ताकु remove कर दिया गला foreign investment trade भला होब ना नहीं तापरे privatization जोगू कौन कला ownership जो थेला P.A.C. मानकर government ownership private sector को transfer कर दिया गला तो आज ये part of liberalization privatization globalization globalization एई सबु जिन्सा हला तो basically new economic policy LPG reform जो आशेला अब्जेक्टिव कौन थेला physical deficit को कम्मेइबा आउ public sector enterprises कु एफिसेंट करेवा तापरे quality of service delivery mechanism को improve करीवा आउ service delivery mechanism competition को introduce करीवा तो चारिटाला basic objective थेला कार LPG reform रो त्यानू NPM जो इंट्रोडूसला इंडिया रे successful in realizing some of the objective जो objective को नहीं की LPG launch इतला से objective किछी मात्रारे कणला successful है इतला वोली इतरे वहा जाओची तो effect of NPM में देखिले effect of NPM तापर देखा criticism against NPM तो NPM को जोदी तम्हें भलो भावरे बुची पार थीवो ताहले तम्हें ताकु भल्चे criticize करी पारीवो तो मुझ पुणे यह उतरे तमको repeat करोऊची NPM रे आमें सबु कौन-कौन डिस्कॉस कले ओके NPM रे आमें कौन-कौन डिस्कॉस कले ताहरे पुणी आउतरे पुणी आउतरे 1970 से मरकेट लोमीक को कले यह शाला तौन पारें फ़ी पुणी आउतरे मारकेट एकॉन्मीक पड़े baş को ले समाने भी और यह 내가 अ मनड़ीर प्राइबेटेसन भी हला बहुत सरा झिन सकेला बाट मेजर जिन सो कॉष्पीप्ट को मनो कुप्ति सिपेस गरिया पहिः इतरे मिल वंको पॉबलिक सेंटर्पईजस मनो करें तो खोर टेकनिक नुओ मैनेज़ एकनिकifter को यूजला तो यह सुब मेनिंग अब्जेक्टिव इत्रों में जिन्सों डिस्कॉस करते ले तो एभे आमें देखिवा क्रिटिसाइज करिवा तो क्रिटिसाइज चुदि आमें देखिवा बिसिकली न्यू पॉब्लिक मैनेज्बेंट को फास्ट आमें केमती सम arrive more durable controli be free work that is the government make the basic assumption that people are capable of paying of services. But applicability of NPM for developing country like India can be seriously questioned for example in a developing country like India maximum number of people are poor and not in a position to pay for services. So it automatically means that they are excluded from the service delivery mechanism which would not विदा केस तो समन जेतु इंडिया वल्या कांट्री रे बहुत सारा पोर होच्छंदी मैक्सिमूम फिपूल सार पोर नोट इने पोजिशन फोर पेफोरे सर्विसेज आले कोणबो ना एन पेम इतरे काम करीवो नहीं अटमेटिकली जो सर्विस डेलिवरी मेकानिजिम रे पो शिए ओमलुणा ना यू पोडिक मैंज मेंट्रॉबिट गोभ मेंगेंट् ना सर्विस प्रविदर लाइक इनी अधर प्राइबेतो जिप्रहलुणा इंडिया कोजल्य पփएंट्री गोट शीपुदर सो जिशन बाणिजेड़ यहांकोος भीोट सार्विकट्य अबाठ य केम्ति करी वे देखिवे तो एन पीम रे भी सेम्ति गश्टिकी जिन्सा खर्चों करूँ थाला जो जिन्सा ताकू कोस्ट कोट करी की कोस्ट अफ प्रोडक्शन एतिकी एतलिस्ट रिकवरी करियो भी चाहूद ला बट इन रियलिटी गवर्मेंट इस नोट ए सर्विस प्रवाइडर गवर्मेंट कैननोट कॉंसिडर आज प्राइबे सेक्टर और अर्गनेशन इड मस्ट मैक्सिमाइज दा वेल्फेर अफ पू अछिब्न मोड़्ट कको जो मने एकुटी शेटा अपनाने लिफिस्ट गवर्मेंट जो मने इकुटी बुझी नगी जाहती कोम बचि ठिवा जाहीते को इने वेश तरर्म कु चलियाबें पोडिवो तो NPM हाज लिमिटेड अप्लिकेशन विदिन गम्मेंट दो एड़ा कोन सेकेंड क्रिटिसिजिम थार्ड क्रिटिसिजिम कोन NPM क्यान भी आप्लाइड अनली सम स्पेसिपिक अक्टिविटी पोफंभाई गम्मेंट जिम्ति आमें law and order आमें तको अप्लाइग करी पारि भी हैनी maintenance of law and order आमें NPM को अप्लाइग करी पारि भी हैनी disaster management आमें तको अप्लाइग करी पारि भी हैनी So the government has to provide services to people without expecting anything in return. The government basically people मनु को service कौन पर प्रभाइड करियो without anything expecting any in return as a welfare state. There are also some public goods for which post benefit analysis is not possible like street light, drainage, roads and so on. So they are used by many people. तो शित्रे आमें केते cost benefit analysis आमें करी परिवा नहीं. ता आपरे अनादर criticism देखा. In the name of rollback of the state, state रो जो responsibility जो अच्छी basic provide service करिया पहीं, basic aminti provide करिया पहीं, citizen मनु को शित्रे rollback करियो उची. तो नू, all the services are privatized. So it has adversely affected the welfare activities of the government. Okay, बुझी परलो. तो NPM itself had failed in the country like USA, UK and other developed country. शोदी आमें example देखिवा. UK passport office privatized हे गला. कौन पहीं privatized हेला, efficiency इफ्रोप करिया पहीं. So before privatization कौन उथला, citizen 5-6 pound दो उथले, आउ wait for 2-3 week to get their passport. But after privatization, they are forced to pay around 20 pound and had to wait for minimum 6 week to get their passport. So it means that it only resulted in low quality of services at higher prices. So privatization did not automatically result in efficiency. Privatization automatically efficiency result करियो नी. तारो में भी टेक्निक थी वो, से टेक्निक कु बेस करी किसे efficiency result करियो. So on the other hand, it only resulted in private sector monopoly due to failure of the regulating authority. काम कु कौन करिया पहीं पढ़िवो? Regulating authority मानंको success करिया पहीं पढ़िवो. Regulating authority आमको regulatory mechanism का आमको qualitative करिया पहीं पढ़िवो. जेतु regulating authority माने failure हे गले, सेतवल कु एजिन सो हला. So it has forced developed country to go back to state-led development. It resulted re-nationalization. तो obviously आमें जो देखिवा, आमर जो developed country माने पूनी आउतरे कौन को ले? पूनी आउतरे? से जो पूनी आउतरे state-led development को पूनी आउतरे पढ़िवो. तो यहाको आमें कौन को आउचे? re-nationalization. तो पूनी आउतरे जो दे नेशनालाइजिशन को आमें आगे ले, ताले आमें दा कौन कोई वा? re-nationalization. ता पर देखा 2008 गलोबाल क्राइसिस जो हीतला. एटावड मेजर प्रिटिसिजिम. एनपेम जगू आमरो कौने ला, आमें समस्ते एनपेम आपलाई कौरते ले, एनपेम को फोकॉस कौरते ले. तो 2008 रे जो गलोबाल फिनांशियल क्राइसिस जोला, छेते बलो कौनेला, ना गौर्मेंट रियलाईज दा विकनेस अब दा नियो राइट फिलोसोफी एंड क्या नेभर भी पर्फेक्ट. ओके, तो नियो राइट फिलोसोफी जो अची, सेवडा केवे भी पर्फेक्ट है परिवो नाही. So, it has pushed the government to change their development strategy by bringing into focus state again as main actor of development. So, state को पुणी आथरे main actor of development ही सावरे consider करा गला. So, in the name of NPM, state has abdicated its responsibility in forms of market. So, तो ना यू NPM ना रे कौन कर ला, ना state कौन कर थला, ना तारो responsibility उड़ा कू market फेपरे देदू थला, जमतिय अबे government करुछी. So, the government had realized their mistakes. Okay, तो एई सुबु जिन्सों आमें कौन लेखे ले? Impact भा, criticism रे आमें देखे ले, criticism रे देखी सलना परे, आमें conclude करीवा. Conclusion रे भी देखो बहुत सरा point होची. तो ठीके देखो, एधरे 5-10 मिनिट तो minimum लागी वो, तो conclude जोदी आमें करीवा, NPM should always be means to, NPM को आमें केमिती उटलाइज करीवा, सेटा कू, conclusion रे आमें लिखे परीवा. तो NPM को आमें केमिती उटलाइज करीवा, NPM should always be mean to realize the objective of welfare maximization. तो आमों कू सबु बढ़े मनरख्या पहें पड़िवा, जे NPM को आमें केत्य बढ़े उटलाइज करीवा, ना welfare maximization को आमारो objective रहिवा दर्का. It cannot become an end in itself. That is, privatization cannot be ultimate solution. First conclusion. Second, NPM still has relevance for country like India, जो थोरे PSEs are still inefficient and incurring losses. Air India रो example नहीं परीवा. Air India रोट PSE, बबी inefficient, losses incurring करूची. तो NPM still has relevance for country India. तो आमों को कौन करीवा पहें पड़िवा? Air India रो management को structural aspect रे चेंज करीवा पड़िवा. बहु सरा reform आपें पड़िवा. तो it is also relevant in welfare administration because failure of bureaucracy in realizing developmental outcome. तो bureaucracy कौन कर्ची ना developmental outcome को realize करीवारे failure है जाऊची. So competition must be introduced in service delivery mechanism. तो आमों को anyhow service delivery mechanism रे competition नहाती दरका. So to make bureaucracy efficient and accountable. But the government should not withdraw itself completely in the name of privatization. तो इन्दा नेम प्राइबेटाइजेशन आमों जो एबे government जो करूछी जिनसो उड़ा. सब्बू जिनसो प्राइबेटाइज कर दूछी. तो स्टेटा के बे हैबा कथा नुहां. जिम्दी LIC को भी से privatization कर ला होला कोची. IPO-5PO स्टाट कर ला नि. तो NPM can be successful in country like India by improving the quality of regulation. ताले quality of regulation को आमको improve करिया पहीं पडिवो. Since private sector is not perfect, it should be the properly regulated so that ultimately benefit to the people. तो private sector मनु को जोदी ठीक से regulate करिया है, ताले आमको आमको करिया पहीं पडिवो. People मनु को benefit करिया पहीं पडिवो. So the spirit of NPM can influence government functioning by making bureaucracy legally accountable for their performance. The spirit of NPM can influence government functioning by making bureaucracy legally accountable for their performance. तो आमें देखिते लेटा. Bureaucrats मनु को legally accountable करा government functioning को नहीं की. तापर ए गौभर्नान्स reform like citizen charter, social audit, public service delivery. तो यह जो reform जो अच्छी, those can be, act can be example of new public administration, new public management in India. So NPM also succeeded in making our PACs efficient. They adopted scientific management technique to improve their performance. तापरे किछी थिंकर को जो आमें जो देखिवा किछी थिंकर करन कोई ले ना NPM कु नियर टेलरीजिम कोई ले. But in reality NPM is much more than adopting scientific management technique. It is about changing the administrative philosophy behind the governance. It is about changing the administrative philosophies behind governance. It is about making bureaucracy legally accountable to people for their performance. So it is also about overcoming the weakness of the Weberian bureaucracy. तो Weberian bureaucracy जो weakness थिला, से weakness को दुरो करिया पें NPM आशितिला. तापरे it is about eliminating new despotism. And finally NPM is about providing choices to citizens which is essence of democracy. So it is about eliminating new despotism and finally NPM is about providing choice to citizens which is essence to democracy. तापरे कॉन हला ना second war जो complete हे गला सेतवड कु अमरो जो most of the colony got independence from their imperial master. So अमरो decollination स्टाट हला. So since these country were under imperial rule for long period of time, they are ruthlessly exploited. For example, India by the time of its independence had been transferred into one of the poorest country in the world from being the richest country in the world before the foreign power had invaded the country. So these poor country were in the need of rapid economic growth and development. So it is possible only with investment. They did not have any resource. They are forced to depend on foreign assistance. So multilateral institution like IMF, World Bank had come into existence to provide financial assistance to developing country in the form of loan and aid. So multilateral company जो आशिले, IMF, World Bank, एमने कुट बाइशिले, तो बेसिकली प्रवाइड, financial assistance प्रवाइड कुरिया पहीं, developing country माना करो, in the form of loan and aid. So 1960s, 1950s, 60s, 70s are the decade, जो तरे कॉन इतला ना गेव रेजिस, आसिस्टांस. World Bank has charged huge amount of interest into its member country. World Bank कॉन कला ना तारो country माना कु, member country माना कु, बहुत सरा assistance दला, बट, huge amount of interest भी नो दला. So by 1990, most of the country fell into situation of debt trap. जे तो interest रेटी बहुत लाए debt trap रे समाने फशिज़े इतले. They could not repay the loan. They again approached World Bank for fresh loan to repay the old debt. Normally, country are given loan on the basis of their sovereignty. हेतरे आमरो सभर्नीटरे, collateral security का कु दर कर हुए नी. So most of the developing country who had taken loan, fell into the hand of dictatorship within a short period of time. So these dictator have used the loans given by World Bank for their personal comfort and luxury. See, जो developing country मने loan ले समाने, तांकर जो dictator मने कुण कले ना, तांकर नीजरो personal comfort आवा लोक्जरी करिवारे लागिले. So there was lot of corruption in functioning of their political and administrative system. So पुणि अधर जेतलो World Bank कु समाने अप्रोच कले, Again for fresh loan, World Bank has imposed certain conditionality. So these conditionality popularly known as good governance. Okay, so concept of good governance के बहास्तला, First time 1992 रहास्तला. The World Bank had two times is that sub-saharan African country and Latin America. The good governance कु तांकर रिलेट करी परिवाइतरू, Okay, तो इतरे आमें conclusion रे कमड़ पाइले, ना South Asian country माने good governance को focus करिया नियाती दरकर. So good governance को जोदे आमें focus करिया, आमर पॉलिटिकाल, economic and administrative system को नहीं की, आमर जो functioning होजी ताकु भल से बुजी पारिवा, आउज fresh financial assistance भी आमें पाई परिया. So South Asian country most ensure good governance with functioning with their political, economic and administrative system for fresh financial assistance. Okay, so this is about new public management. So new public management रे आमें कौन कौन सब पाढले, दाग्राउंड पाढले, ताप्रे new public management meaning पाढले, objective को पाढले, analysis कोले, effect देखेले, LPG, criticism कोले, ताप्रे conclusion को गले. Okay, तो एई सबु conclusion परे देखो तिन्द्या question. तिन्द्या question देखो, गोड़े 17 रेपोर्ट तला, गोड़े 18 रेपोर्ट तला, गोड़े 19 रेपोर्ट तला. तोन 2020 रे जाहाल ले भी गोड़े question आशिवा. तोन बहुत important तमें इग्नोर करी परिवनी के बे. तो फास्ट देखो, फास्ट कुश्चिन कौँ कोई ची, ना central theories of new public administration and new public management are different. डिफोरेंट, जेतु public management और management perspective रहोची, administration रा administrative perspective रहोची, तो ताक्कु नहीं कि तमें 60 mark लेखी वो. तो एटी तमें कौँ करी परिवा? ना management और administration भी गोटे, और differentiation भी करी वो. ताक्कु रहोची ताप्रे, new paradigm called new public management has several interrelated components that cut across traditional way of organizing government. तो new public management have several interrelated concept, component that cut across the traditional ways of organizing government. तो बोट बड़ा कुचिन, ताप्रे, the term of new public management is essentially a market-based ideology characterized by importion of the ideas generated in the private sector, setting within the public sector organization, comment. तो यह तिन्टा कुच्चिन कुट्राइ करी वो, यह तु तु तमरो एक्जामर पड़ी थे ला, तो आकु डिटेल रिस्टास करी वो, तो तिन नवर कुच्चिन देखो, new public management, जो essentially market-based ideology characterized by importation and ideas generated in the private sector, setting with public sector organization, comment. तो यह को ने की भी तुम्हें answer लिखी पर ही हो easily. ओके, तो आज ही पहने थे की, thank you, thank you for watching this video, bye bye, take care.